Hello friend, this is Paritosh और आप देख रहे हैं आई स्पीक अबाउट मनी। एक हमारे व्यूअर है मिस्टर एस के शर्मा, उन्होंने मुझे मेल किया और यही सवाल काफ़ी लोगों के सवाल था। एक्चुअली मैंने जब रिसेंट वीडियो बनाई है उसमें भी काफ़ी लोगों ने सेम सवाल पूछा। जब मैंने Asset Allocation की वीडियो बनाई थी, उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, इस वीडियो के बाद वो वीडियो भी देखना। सवाल ये था कि जब हम अपना Asset Allocation डिसाइड करते हैं तो debt fund में कौन सी कैटेगरी में इन्वेस्ट करें, यानी debt fund में अगर मुझे इन्वेस्ट करना है तो कौन सी कैटेगरी में इन्वेस्ट करूं। काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे आपको debt funds में, liquid fund, ultra short term bonds, low duration, fix maturity plans है, टारगेट मैच्योरिटी फंड्स है, गिल्ट फंड है, पीएसयू डेट्स है। कौन सी कैटेगरी में अपना पैसा इन्वेस्ट करो? तो इसका आंसर है सर, आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपकी ड्यूरेशन कितनी है, वो आपके इन्वेस्टमेंट गोल से अलाइन होनी चाहिए। मैं इसको थोड़ा सा और इजी तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। तो देखो, काफ़ी सारे फंड्स अवेलेबल है, लेकिन आपको पहले ये समझना है कि किसी पर्टिकुलर debt fund में जब आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, वो इंटरेस्ट रेट्स के हिसाब से आपको ये साइकिल समझनी चाहिए। मतलब जब आप debt fund में पैसा इन्वेस्ट करते हो तो फंड मैनेजर उस पैसे को इन्वेस्ट करता है अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स में, बोरोइंग इंस्ट्रूमेंट्स में। कुछ ट्रेजरी बिल्स होंगे, कुछ कमर्शियल पेपर्स होंगे, कुछ फिक्स मैच्योरिटी आपके फिक्स डिपॉजिट्स भी हो सकते हैं, बॉन्ड्स होंगे, कमर्शियल बॉन्ड्स होंगे। इन सब की मैच्योरिटीज होती है। अब ये सारे जो मैच्योर होते हैं इनका एक ड्यूरेशन होता है, कुछ एक साल में मैच्योर होंगे, कुछ 91 डेज में होंगे, 7 दिन में होंगे, कुछ 5 साल में मैच्योर्ड होंगे। और ये सारे इंटरेस्ट रेट्स के बेसिस पर, जैसे जैसे इंटरेस्ट रेट्स बढ़ेगा कम होगा मार्केट में, आरबीआई जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाएंगी कम होंगी, उस हिसाब से ये रिएक्ट भी करेंगे। तो यानी टेक्निकलिटीज में नहीं जाते कि जब भी आपका सरकार आरबीआई रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाती है तो आपके बॉन्ड के प्राइसेस कम होते हैं, यानी वो फंड जो इन बॉन्ड्स में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं एग्जिस्टिंग बॉन्ड में, उनके एनएवी भी गिरेगा। वहीं उल्टा भी होगा, ये जब बॉन्ड के प्राइसेस कम होंगे तब इन बॉन्ड्स के प्राइसेस बढ़ेंगे, फायदा होगा आपको। तो जैसे कि अभी इस समय हो रहा है मार्केट में इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है और इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए आरबीआई कंसिस्टेंटली कई महीनों से आरबीआई रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा रही है ताकि लिक्विडिटी मार्केट में कम हो, डिमांड कम हो, इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ सके। और कोविड नाइन्टीन के टाइम पे लोगों में को ज़्यादा पैसा पहुंचाना था मार्केट में, लिक्विडिटी ज़्यादा बनानी थी, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो रहे थे, तो उस समय बॉन्ड के प्राइसेस बढ़ रहे थे, आपके फायदा हो रहा था उन बॉन्ड्स में जो एग्जिस्टिंग बॉन्ड्स थे, जो लॉ आपके लॉन्ग ड्यूरेशन के बॉन्ड्स थे। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपके जो भी जिस पर्टिकुलर debt fund में आप इन्वेस्ट कर रहे हो उसका ड्यूरेशन कितना है, उन उनकी जो मैच्योरिटी है उन बॉन्ड्स की वो कितनी है। अब ये सवाल आएगा कि यार ये कैसे देखे, हमारे debt fund में जितने भी बॉन्ड्स हैं उनकी मैच्योरिटी देखनी कैसे है, वो तो काफी सारे बॉन्ड्स हो सकते हैं। जब आप एक पर्टिकुलर debt fund में इन्वेस्ट करते हो तो आपका फंड मैनेजर उन्हें अलग अलग बॉन्ड्स में, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स में पैसा इन्वेस्ट करेगा, तो उनकी मैच्योरिटी कैसे देखे वो हमारे जो कि हमारे इन्वेस्टमेंट गोल से अलाइंड हो। तो उसके लिए सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, हर फंड में एक फंड फैक्ट शीट में आपको एक ऑप्शन दिखेगा मॉडिफाइड ड्यूरेशन, मैक्यूली ड्यूरेशन। इसका मतलब है कि जितने भी उनकी होल्डिंग है उन debt funds में, जो भी होल्डिंग है जहां वो पैसा इन्वेस्ट कर रहा है, उनकी एवरेज मैच्योरिटी कितनी है। अब मान लीजिए मैं बोल रहा हूं कि मेरे फंड की, मेरे जिस debt fund में मैं पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं उनकी एवरेज मैच्योरिटी तीन साल है। इसका मतलब उनमें से कुछ बॉन्ड्स होंगे जो पाँच साल में मैच्योर्ड होंगे, कुछ एक साल में। पूरा मोटा मोटा जितने भी होल्डिंग्स हैं उनकी एवरेज मैच्योरिटी तीन साल है। जितनी कम ही एवरेज मैच्योरिटी होगी उतना ही वो कम रिस्की होगा, उतना ही कम इंटरेस्ट रेट रिस्क होगा आपके उस debt fund में। तो आपको ये देखना चाहिए कि जितना जितना एवरेज मैच्योरिटी है आपके debt fund का, वो आपके इन्वेस्टमेंट गोल से अलाइन होना चाहिए। मान लीजिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ, पारितोष को इन्वेस्ट करना है, कुछ पैसा आया है पारितोष के पास, लमसम इन्वेस्ट करना है और इस पैसे पे रिस्क नहीं लेना चाहता पारितोष, तो पारितोष एक साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहता है, तो पारितोष एक ऐसे debt fund में अपना पैसा इन्वेस्ट करेगा जिन debt funds की जो मैच्योरिटी है, मॉडिफाइड ड्यूरेशन है, जो कि आपको फंड्स फैक्ट शीट में देखने को मिलेगा, उनकी जो मैच्योरिटी है वो एक साल के अंदर हो, यानी एक साल के अंदर मोटा मोटा सारे बॉन्ड्स मैच्योर्ड हो जाए, मेरा रिस्क, इंटरेस्ट रेट रिस्क कम हो। जितना ज्यादा ये एवरेज मैच्योरिटी होगा वो उतना ज्यादा इंटरेस्ट रेट सेंसिटिव होगा। जब जब इंटरेस्ट रेट्स बढ़ेंगे वो ज्यादा वोलेटाइल होंगे, वो बॉन्ड्स, वो फंड्स ज्यादा गिरेंगे, उनकी एनएवी जितनी ज्यादा डाउन होंगी। तो आपको ऐसे फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहिए जिनकी एवरेज मैच्योरिटी कंपेरेटिवली कम हो या आपके इन्वेस्टमेंट गोल से अलाइंड हो। मेरा मानना यह है कि जब आप बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना चाहते हो और आपका ड्यूरेशन कम है, इंटर मतलब बेसिकली आपका जो आपको इस पैसे की रिक्वायरमेंट बहुत शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए, एक साल दो साल के बाद चाहिए, तो आपके पास ऑप्शन आता है liquid fund, ultra short term bonds और लो ड्यूरेशन फंड्स। अब यहाँ पे भी तो काफी सारे फंड्स अवेलेबल है, हर एएमसीज के अलग अलग, हर इस कैटेगरी में सारे एएमसीज के फंड्स है, तो कौन सा फंड्स ले। तो देखो ये जो यूनिवर्स है ना काफी लिमिटेड है, इनमें जो होल्डिंग्स है वो लगभग लगभग सबकी सेम होगी, थोड़ा बहुत माइनर चेंजेस होगा। तो आपको देख लीजिए कि कौन सा एग्जिस्टिंग फंड है, काफी टाइम से चल रहा है, काफी बड़ा फंड साइज है, आप उस फंड के साथ में जा सकते हो। तो इसमें बेस्ट फंड का इतना ज्यादा मायने रोल नहीं रखता, आपको बहुत सारी चीजें देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। एक्सपेंसेस कम होना चाहिए, फंड का साइज बड़ा होना चाहिए, आप उस फंड के साथ में जा सकते हो। बस आपको ये देखना है कि आपके जिस पर्टिकुलर debt fund में आप इन्वेस्ट कर रहे हो उसकी जो एवरेज मैच्योरिटी है वो आपके इन्वेस्टमेंट गोल से अलाइंड हो। शॉर्ट टर्म है तो liquid fund, ultra short term bonds और लो ड्यूरेशन फंड्स जो होते हैं वो आपके लिए बेटर ऑप्शन है। मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना चाहता हूं तो मैं gilt fund, PSU debt funds, corporate debt fund जिनकी एवरेज मैच्योरिटी पांच साल, सात साल, दस साल हो सकती है, तो उनमें जा सकता हूं। हालांकि ये मेरा पर्सनल सजेशन है कि मुझे लगता है कि जब आपने debt fund में इन्वेस्ट करना है Asset Allocation के लिए तो लो ड्यूरेशन फंड ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, यानी liquid fund, ultra short term bonds और जो लो ड्यूरेशन के debt funds हैं जिनकी एवरेज मैच्योरिटी तीन साल से कम है वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि मुझे लगता है कि अगर आपको सात साल आठ साल के लिए debt fund में इन्वेस्ट करना है तो यार उससे तो ज़्यादा बेटर है कि मैं इक्विटी में वो पैसा रखूँ ना, वहाँ पे मैं ज़्यादा रिटर्न्स कमाऊंगा, तो मैं debt fund में वो पैसा क्यों लगाऊंगा। तो इसीलिए अपनी रिक्वायरमेंट अपने ड्यूरेशन के हिसाब से चूज कीजिए।
आई होप मैंने इस वीडियो में मिस्टर एस के शर्मा जिन्होंने सवाल पूछा था उनका आंसर दे दिया है। अगर आपके भी मन में मतलब जो कैमरे के साइड बैठे कोई सवाल है जो पूछना चाहते हो और वैलिड सवाल है, नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं अपनी वीडियो में शामिल करूंगा और आंसर करने की कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इतना ही था। आई होप इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेंगी। और हमने Asset Allocation पर भी रिसेंटली एक वीडियो बनाई थी, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वीडियो भी जाके देखना, वहाँ पे मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से Asset Allocation कैसे बनाना है उसके बारे में बात करी है। फिर मिलेंगे हम, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अगर भेज सकते हो तो बहुत अच्छा होगा। फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।